इसे अपने इमोशन्स को कंट्रूल करूं मैं करना पड़ेगा बच्चे है तो तो जानती है ना हर चीज एक रीजन की पारवती है यहां पर इतनी भैस करती है बहुत अंबिका से कि नहीं मैं कुछ मानने को तयारी नहीं और यह तो परी है आप मुझे बार बार ऐसे क्यों ब पारवती की ओगात कहां compare कर रही हो और यह सुनके ने राजीव को थोड़ा गुसा भी आता है लेकिन राजीव कुछ बोलता नहीं है तेरे माँ और बहन यहां काम करें उसके पीछे में कोई रीजन होगा कोई कारण होगा अपनी ममीशी को फिर सजा के कले लगाना चाती हूँ मैं आए प्लीज रीज नो बच्चे कंट्रोल कर अपने आपको मैं जानती हो तो क्या फिल कर रहे है लेकिन यहां हम देखने की भ पर परी को भी बोलता है कि गलती होगी पार्वती मैं मैं आपको पार्वती बोलूगा आपको परी नी बोलूगा अपको परी नी बोलूगा लेकिन आप मुझे ना एक बर मेरी आखों में आखें डाल के बोलो कि आप पार्वती हो और पार्वती वही करती है यहां पर बोल पर पड़ा था ना कि शायद यहां पर पिगल जाएगी परियों बोल देगी कि नहीं में परियों लेकिन ऐसा कुछ निगल चुका है लेकिन इसा कुछ निगा पर देखने दूसरी तरफ के बही जो राजीव है न वो उसके लिए फेवरेट पन्ना बना के लाता है आम का पन् कुछ पी नहीं है और लाजीव को थोड़ा खती लेकिन LessonЛि लेकिन तो बहुत ज्यादा चायनीज और वो सब खाती है और उसने मना भी कर दिया ना कि मैं मीठा नहीं खाती हूँ लेकिन यहाँ पर मा के बने हाथों का पन्ना ना वो पी लेती है और भई अचानक से मा भी आ जाती है मतलब नीती अब चालो पर चाल चल रही है यहाँ पर क्या होता है कि नीचे कुछ गड़ जाता है और यहाँ पर नौकरानी के रूप में उसकी मा आ जाती है और वो देख करना एकदम शौक हो जाएगी परी को समझ मी नहीं आएगा क्या करूँ और यहाँ पर परी के मुह से मा निकल जाएगा अब भई जैसी मा निकलेगा ना नीती यहाँ पकड़ लेगी नीती तो इंजार कर रहे थी ना इन सारी चीजों का कि कुछ ऐसा हो कि भई यहाँ पर मैं परी को पकड़ू और बोलू कि तू पारवतीनी परी है और यहाँ पर वही होता है उसकी मा आती और मा को देख के वो एमोशनल हो जाती तो देखते भई आने वाले एपिसोड में क्या होता है क्या परी पकड़ी जाएगी या फिर यहाँ पर भई परी कोई नई चाल चलने वाली है क्योंकि हम प्रोमो देख रहते ना कि परी एक नई चाल चलने वाली है और वो नई चाल क्या है नीती की उपर ये तो आने वाले एपिसोड में ही देखींगे